हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ jyotika. jyotika की रसोई में आपका स्वागत है। आज हम पनीर कोफ्ते बनाएंगे। पनीर कोफ्ते जब भी आपको बहुत अच्छा सा कुछ खाने का दिल करे तो ये सब्ज़ी बना सकते हैं। ये सब्ज़ी बनाना बहुत ही आसान है। ये सब्ज़ी बना के रखिए, मेहमान आए तब बनाइए। ये पर्सनली मेरे को बहुत पसंद है ये सब्ज़ी। तो आज हम देखेंगे कि पनीर की कोफ्ते करी कैसे बनाते हैं। आइए देखते हैं इस रेसिपी की तैयारी। मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ का बॉयल आलू और उसको मैश कर लिया मैंने। और इसमें ऐड करेंगे पनीर। मैंने लगभग आधा कप की पनीर इसमें ऐड कर दिया है कद्दूकस करके। और इसमें अभी हम थोड़ा सा भुना हुआ बेसन ऐड करेंगे। बेसन को हल्का तवे में भून लीजिए, फिर इसको ऐड कीजिए। मैं इस तरह से बनाती हूँ, मैं अपना तरीका बता रही हूँ आप लोगों को। नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार, धनिया पाउडर 1 टेबलस्पून, 1 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर और 1 टेबलस्पून गरम मसाला। आप इसमें ऑनियन भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं ऐड नहीं कर रही हूँ। मैं इस तरह से बनाती हूँ, मैं मसाला ऐड कर रही हूँ। अभी हम इसको एक डो बना लेंगे, मिक्स करके डो बना लेंगे। ये मैंने ये मिक्सर बना लिया, डो बना लिया। अभी कोफ्ते बनाएंगे। कोफ्ते बनाने के लिए आप ऐसे बॉल बना लीजिए और बॉल अपने पसंद के अनुसार बनाइए, जैसे छोटे बड़े आपको जो भी पसंद है। मैंने बीच में एक काजू रखा और थोड़ी सी ये पनीर ऐड कर रही हूँ इसमें बीच में, और इसको बंद करके फिर इसको गोल कर देंगे इस तरह से। इस तरह से मैंने इस साइज़ का बनाया। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग बनाइए। मैं और एक बना के दिखा रही हूँ। थोड़ा सा डो लीजिए और इसमें बीच में होल जैसा कर लीजिए और इसमें काजू और पनीर ये दोनों मैंने ऐड किया है। आप काजू ऐड कर सकते हैं, किशमिश ऐड कर सकते हैं अपनी पसंद के अनुसार। और इस तरह से बना लीजिए।
मैं सारे डो को अभी सारा kofta तैयार कर लूँगी। ये मैंने सारे कोफ्ते तैयार कर लिया और मैंने 10 मिनट के लिए इसको फ्रीज़ में रख दिया सेट होने के लिए। अभी हमने कढ़ाई में ऑयल डाला और ऑयल को गर्म होने दे दिया और इसमें हम बनाए 1-2 टेबलस्पून मैदा या कॉर्नफ्लोर ले सकते हैं आप, लेकिन इसमें पानी मिक्स करके एक घोल बना लीजिए और इसमें कोफ्ते को डिप कर लीजिए अच्छे से। ये ऐसे करने से ना कोफ्ते आपका फटेगा नहीं। और हम अभी डीप फ्राई करेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने दीजिए। इसके बाद आप कोफ्ते डालिए और बहुत ज़्यादा हाई ना करें फ्लेम को, फ्लेम मीडियम हाई रखिए। मैंने सारे कोफ्ते डाल दिया और जैसे एक साइड पूरा पक जाए तो इसको पलट दिएगा, नहीं तो ये इसको पलट लीजिए। सारे कोफ्ते को पलट लीजिए और इसको गोल्डन ब्राउन होने, अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई कीजिए। और हम ये फ्राई हो गया है, अभी हम उतार लेंगे इसको। और ग्रेवी के लिए मैंने लिया है 2 मीडियम साइज़ का टमेटो, 1 इंच अदरक और 2 हरी मिर्च मैंने पीस लिया है और 8-10 काजू भिगो के रखा था जो मिक्सी में मैंने पीस के ऐसे ले लिया। और मसाला में धनिया पाउडर, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, एक मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है। और खड़ा मसाला में तेज़ पत्ता, लौंग, इलायची और दालचीनी। पैन में एक टेबलस्पून घी ऐड कर देंगे और घी को गर्म होने देंगे। अभी हम जो खड़ा मसाला लिया था वो ऐड कर देंगे। थोड़ा सा भून लेंगे इसको। मैं इसमें प्याज लहसुन यूज़ नहीं कर रही हूँ, बिना प्याज लहसुन का बना रही हूँ। और मैं टमाटो प्यूरी बना के रखा था ना, वो मैं ऐड कर रही हूँ। अभी इसको हम भून लेंगे।
टमाटो हमारा पक गया है और ये देखिए कलर भी अच्छा आ गया है और किनारे से ये ऑयल दिखाई देने लगे। इस टाइम हम मसाला ऐड कर देंगे। मसाला जो मैंने बताया था वो मसाला हम ऐड कर रहे हैं। धनिया, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, इसको भी मिक्स करके थोड़ा सा भून लेंगे। मसाला हमारा मिक्स हो गया है। अभी हम जो काजू का पेस्ट बना के रखा था वो ऐड कर रहे हैं। मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो गया है। अच्छा, कलर भी बहुत अच्छा आया है। ये बनाना बहुत आसान है। हम थोड़ा सा 1 कप पानी ऐड करेंगे। पानी आप अपनी पसंद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। आपको जैसा ग्रेवी पसंद है, पतला गाढ़ा जैसे ग्रेवी आप चाहते हो इस तरह से पानी ऐड करें। नमक ऐड कर दिया अकॉर्डिंग टू टेस्ट और 5 मिनट के लिए ढक के पकाएंगे। ये हमारा ग्रेवी लगभग तैयार हो गया है। फ्रेश क्रीम ऐड कर देंगे। आपके पास मलाई है तो मलाई ऐड कर सकते हैं, दूध भी ऐड कर सकते हैं। मिक्स कर देंगे। गरम मसाला 1 टेबल स्पून गरम मसाला ऐड कर दिया मैंने। और अभी हम कसूरी मेथी ऐड करेंगे। इससे खुशबू बहुत अच्छा आता है और सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। हमारा ग्रेवी तैयार। जब भी आप ये बनाइए, kofta curry बनाएंगे तो आप पहले ये ग्रेवी बना के रखिए। इसके बाद जब भी सर्व करना हो तो आप उसके ऊपर kofta ऐड करिए, करके फिर इसको सर्व कीजिए। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी है, बहुत ही अच्छा टेस्टी सब्जी है। जब भी मेहमान आए तब भी ये बनाइए, घर पे बनाइए, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। मैं जिस तरह से बनाती हूँ मैं उस तरह से आपको बना के दिखाया है। ये अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। आशा करती हूँ मेरे वीडियो आप लोगों को पसंद आए, और पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलूंगी और एक वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।